अपनी पॉलिटी Current Affairs की सीरीज और उसका Lecture नंबर 9। आज का पहला मुद्दा है Right Against Self Incrimination. Delhi के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 के अंदर एक रिट पिटीशन डाली कि ये जो सीबीआई कोर्ट और ये सब मेरे को पुलिस हिरासत में रखा जा रहा है और ये सब जो मेरे को कस्टडी में रखा जा रहा है, ये बेसिकली मेरे को फोर्स किया जा रहा है कि मैं अपने ही खिलाफ गवाह बनूं, अपने ही खिलाफ सबूत दूं। ऐसे में मनीष सिसोदिया ने आर्टिकल 32 के अंदर सुप्रीम कोर्ट में बोला कि article 20 of the Indian constitution के अंदर जो मेरे को Right Against Self Incrimination दिया हुआ है, ये उसका उल्लंघन हो रहा है। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये जो Right Against Self Incrimination है, इसका मतलब क्या होता है। हमारे संविधान का आर्टिकल 20 जो है वो हमारे को तीन फंडामेंटल राइट्स देता है क्रिमिनल केसेस के मामलों में। वैसे तो केसेस दो तरीके के होते हैं, सिविल केसेस और क्रिमिनल केसेस। सिविल केसेस का मतलब हो गया कोई प्रॉपर्टी डिस्प्यूट हो गया, कोई डाइवोर्स सक्सेशन का मामला हो गया। क्रिमिनल केस हो गया कोई rape, dacoity, acid attack, murder, इस टाइप के जो क्राइम्स होते हैं उन्हें क्रिमिनल केसेस बोला जाता है। आर्टिकल 20 ऑफ the Indian constitution जो है वो हमारे को जो अधिकार देता है वो सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 20 क्रिमिनल केसेस के केस में हमारे को अधिकार देता है, सिविल केसेस के केस में नहीं देता है। क्रिमिनल केसेस के केस में हमारे को तीन अधिकार मिलते हैं। सबसे पहले नो डबल जियोपार्डी है, मतलब कि एक क्राइम के लिए आपको एक ही बार पनिशमेंट मिलेगी, एक क्राइम के लिए दो बार पनिशमेंट नहीं मिलेगी। दूसरा है no ex post facto legislation, मतलब कि जिस तारीख को अपराधी ने अपराध करा है उस तारीख पर जो कानून एप्लीकेबल है उसी कानून के हिसाब से अपराधी को सजा मिलेगी। ऐसा नहीं कि अपराधी ने कानून तो 2004 में करा था, लेकिन अभी सरकार 2023 में कोई कानून पास करके कह रही है कि तुमने 2004 में जो क्राइम करा था अब उसकी पनिशमेंट हम चेंज कर रहे हैं। नहीं, 2004 में जो क्राइम किया गया था उसके ऊपर 2004 में क्राइम के टाइम पे जो कानून एप्लीकेबल था वही लगेगा। आज की तारीख में 2023 में सरकार ने जो कानून पास करा है वो नहीं लगेगा। इसे कहते हैं कि क्रिमिनल केसेस में no ex post facto legislation रहेगा। तीसरा है नो Self Incrimination, कि किसी को भी अपने ही खिलाफ गवाह बनने के लिए, किसी को अपने ही खिलाफ सबूत पेश करने के लिए फोर्स नहीं किया जा सकता। इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज चाहें तो वो जांच पड़ताल कर सकती हैं, छानबीन कर सकती हैं, अलग-अलग सबूत खोज सकती हैं, ढूंढ सकती हैं, लेकिन जो व्यक्ति के ऊपर आरोप लगा है आप उसी को ऐसे डरा धमका के बोल नहीं सकते कि अपने खिलाफ सबूत दे दो, अपने खिलाफ हमारे को एविडेंस दे दो। नहीं, आप किसी भी व्यक्ति को फोर्स नहीं कर सकते कि वो अपने खिलाफ सबूत दे। इसे कहते हैं Right Against Self Incrimination. ये तीन मूल अधिकार हमारे को आर्टिकल 20 में दिए हुए हैं, ठीक है। तो Right Against Self Incrimination में हमने समझा कि किसी को भी आप कंपेल नहीं कर सकते कि वो अपने ही खिलाफ गवाह बने या फिर अपने ही खिलाफ सबूत दे। ये जो पूरा का पूरा अधिकार हमारे संविधान के आर्टिकल 20 में है, एक्चुअल में ये रोम में ओरिजिनेट हुआ था कॉन्सेप्ट, लेकिन हमने जो इसे बोरो करा है वो बोरो करा है अमेरिका के संविधान से। अमेरिका के संविधान में ओरिजिनली ये राइट नहीं था, उन्होंने फिफ्थ अमेंडमेंट करके इस पर्टिकुलर अधिकार को अपने कॉन्स्टिट्यूशन में डाला। इसे फेमसली वहां पे फिफ्थ अमेंडमेंट राइट भी बोले जाता है कि अमेरिका के संविधान का जो पांचवा संशोधन था वो Self Incrimination के खिलाफ राइट प्रोवाइड करने के लिए आया था। तो हमने इसको बोरो करा है यूएस के कॉन्स्टिट्यूशन से। प्रीलिम्स का सीधा सवाल यहां से निकल सकता है। नाउ सुप्रीम कोर्ट ने कई बार यह बोला है कि Right Against Self Incrimination जो है, इसका मतलब ये तो हो ही गया कि आप अपने खिलाफ सबूत नहीं दे सकते, आप अपने खिलाफ गवाह नहीं बन सकते, आपके पास पूरा अधिकार है अपने आप को बचाने का। इसका यह भी मतलब है कि जब तक आप दोषी साबित नहीं हो जाते तब तक आप निर्दोष माने जाएंगे। You will be presumed to be innocent until you are proven guilty. जब तक आपके ऊपर लगे हुए इल्जाम सबूतों के साथ अदालत में साबित नहीं हो जाते तब तक आपको निर्दोष, इनोसेंट माना जाएगा। इसके अलावा ये स्टेट की ड्यूटी है कि वो एक व्यक्ति को गिल्टी साबित करें, एक व्यक्ति के खिलाफ सबूत लाएं कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई आतंकी हमला करा है, किसी व्यक्ति ने कोई मर्डर, रेप, डेकॉइटी करी है, तो स्टेट की ड्यूटी है, राज्य की जिम्मेदारी है कि वो उस व्यक्ति के खिलाफ हमारे सामने सबूत लाए। मतलब कि पुलिस और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज की जिम्मेदारी है कि वो हमारे खिलाफ हमारे सामने सबूत लाएं उस व्यक्ति के खिलाफ। बेसिकली अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार का क्राइम करता है तो उसके खिलाफ जो केस करती है ना, वो स्टेट करती है। For example person A B C versus state of Maharashtra, person X Y Z versus state of Uttar Pradesh. इस तरीके से क्रिमिनल केसेस में हमेशा जो केस करती है वो सरकार करती है। क्यों? सोसाइटी को क्राइम से प्रोटेक्ट करने के लिए। तो आपको दो चीजें ध्यान रखनी है कि Right Against Self Incrimination जो है, यहां से दो राइट्स और निकलते हैं। एक कि आपको निर्दोष माना जाएगा जब तक सबूत नहीं मिल जाता, और राज्य जो है वो आपके खिलाफ सबूत ढूंढेगा अगर आपके ऊपर कोई आरोप लगा हुआ है तो। ऑल्सो यदि कोई इंटेरोगेशन हो रहा है, कोई पूछताछ हो रही है और कोई लॉ एजेंसी आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं, तो अगर आप उसका जवाब नहीं देना चाहते तो आपको कोई फोर्स नहीं कर सकता। आपके पास पूरे तरीके से अधिकार है उस इंटेरोगेशन में, उस इन्वेस्टिगेशन में चुप रहने का। मतलब कि आप जो है अपने ही खिलाफ गवाह नहीं बन सकते, आप अपने ही खिलाफ सबूत नहीं दे सकते। इसके अलावा जैसे कि बॉलीवुड मूवीज में दिखाया जाता है कि पुलिस खूब पिटाई कर रही है, खूब पिटाई कर रही है, बेल्टों से, डंडे से, जो ये हीरो वगैरह पुलिस ऑफिसर का रोल प्ले करते हैं वो खूब मारते हैं और फिर कहते हैं बता तूने क्राइम करा है। इस तरीके से करना गलत है। मतलब कि पुलिस जो है फोर्सफुल कन्फेशन नहीं ले सकती कि हाँ अपनी कस्टडी में लेके पुलिस ने खूब फोर्सफुली आपको डराया धमकाया और बोला कि बताओ ये बोलो कि क्राइम तुमने करा है, ऐसा कुछ अलाउड नहीं है। तो ये जो Right Against Self Incrimination है ये क्रिमिनल केसेस में एक व्यक्ति को बचाने के लिए दिया गया आर्टिकल 20 के अंदर। और मनीष सिसोदिया ने सुप्रीम कोर्ट के आगे यही बोला कि मेरे को ये जो कस्टडी में लेके जा रहे हैं ये मेरे को डरा धमका के मेरे खिलाफ कन्फेशन ले सकते हैं, हो सकता है मेरी मार पिटाई करके मेरे से बुलवाएं कि बोलो ये दिल्ली लिकर स्कैम जो है तुमने ही करा है। तो इसका मतलब है कि ये वाले राइट का इस्तेमाल करके वो बचना चाह रहे थे। क्या सुप्रीम कोर्ट ने उस पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया वो बात अलग है, लेकिन Right Against Self Incrimination में ये सारे राइट्स भी इंक्लूडेड हैं। अब सवाल उठता है कि ये जो जांच पड़ताल के टाइम हमारे फिंगरप्रिंट्स, अपना ब्लड टेस्ट हो गया, डीएनए हो गया, हेयर सैंपल हो गया, थंब इंप्रेशन हो गया, वॉइस सैंपल हो गया, ये सब जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज कलेक्ट करती हैं, सीबीआई, एनआईए वगैरह, क्या ये अलाउड है? सुप्रीम कोर्ट ने तीन मेजर जजमेंट्स पास करनी इसको लेके कि सबसे पहले state of Bombay versus Kathi Kalu Oghad 1961 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यदि इन्वेस्टिगेशन के दौरान कोई एजेंसी किसी व्यक्ति का फोटोग्राफ लेना चाहती है, फिंगरप्रिंट लेना चाहती है, हस्ताक्षर सिग्नेचर लेना चाहती है, अंगूठे का इंप्रेशन लेना चाहती है, तो ये अलाउड है। क्यों? क्योंकि ये इन्वेस्टिगेशन में पुलिस को मदद करेगा, ये Self Incrimination नहीं है। तो आपसे प्रीलिम्स में सीधा सवाल पूछेगा कि इनमें से क्या क्या Self Incrimination नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए कि यदि आपका fingerprint, thumb print, impression, scan, signature, photograph वगैरह लिया जा रहा है तो वो Self Incrimination नहीं है, मतलब कि आप उसे अपने ही खिलाफ सबूत नहीं मांग सकते। ये काटी कालू ओगाड़ केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि विटनेस होने में और सबूत इकट्ठे करने में फर्क है। अगर पुलिस, सीबीआई, एनआईए वगैरह आपके थंब इंप्रेशन और ये सब ले रही हैं तो ये इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस को स्मूथ करने के लिए है, ये आपके खिलाफ विटनेस या एविडेंस नहीं है, बल्कि ये इन्वेस्टिगेशन को असिस्ट करने का एक प्रोसेस है। तो ये सब जो है Self Incrimination के अंदर नहीं आएगा। Similarly Selvi versus state of Karnataka 2010 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो नार्को टेस्ट होता है, आपने देखा होगा नार्को टेस्ट मूवीज वगैरह में अलग अलग वायर्स वगैरह लगा दी जाती हैं, कोई मेडिसिन दी जाती है, फिर वो आधी बेहोश हालत में उससे सच बुलवाते हैं कि बोलो बोलो क्या सच है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो नार्को टेस्ट होता है ये Self Incrimination माना जाएगा। ये एक ऐसा तरीका है कि आप किसी के दिमाग के अंदर झांकने की कोशिश कर रहे हो, ये किसी की प्राइवेसी के खिलाफ जाने जैसा है, तो ये Self Incrimination माना जाएगा। अगर व्यक्ति खुद अपनी मर्जी से इस टेस्ट के लिए राजी हो जाता है तो फिर ये Self Incrimination नहीं है, लेकिन अगर आप जोर जबरदस्ती करके उससे सब करवा रहे हो तो वो Self Incrimination माना जाएगा। इसी Selvi versus state of Karnataka वाले केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो डीएनए टेस्टिंग होती है कि कहीं पे हमारे को क्राइम साइट पे किसी का बाल का सैंपल मिल गया, किसी की स्किन का, थंब का, अंगूठे का सैंपल मिल गया, फिंगरप्रिंट मिल गए, या कोई ऐसे बॉडी का कोई ऐसे स्किन का टुकड़ा पड़ा हुआ मिल गया, तो उसे तो आप डीएनए टेस्टिंग से ही पता लगा सकते हो। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि डीएनए टेस्टिंग जो होती है वो Self Incrimination में काउंट नहीं होगा, उसे अगेन इन्वेस्टिगेशन को आसान करने का प्रोसेस माना जाएगा और इसीलिए डीएनए टेस्टिंग जो है वो अलाउड है, इट इज अलाउड, वो Self Incrimination नहीं है। Ritesh Sinha versus state of Uttar Pradesh 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यदि आपकी कोई वीडियो रिकॉर्डिंग, कोई ऑडियो सैंपल वगैरह कहीं पकड़ा जाता है और पुलिस उस क्राइम के इन्वेस्टिगेशन में आपका वॉइस सैंपल इकट्ठा करना चाहती है तो वो ले सकती है, इसे भी Self Incrimination नहीं माना जाएगा। तो जितनी भी चीजें हमने देखी हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ नार्को टेस्ट को Self Incrimination माना जाएगा, बाकी सब चीजों को यह माना जाएगा कि ये इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस आसान करने का एक तरीका है और इसे आप ही के खिलाफ एक सबूत नहीं माना जाएगा। प्रीलिम्स 2002 में आर्टिकल 20 को लेकर क्वेश्चन बना था, देखते हैं। In the Indian Constitution right to equality is guarantee is granted by five articles, they are. Right to equality कौन से आर्टिकल्स में दिया हुआ है? 16 से 20 में नहीं, इसमें तो इक्वालिटी और फ्रीडम दोनों आ गए। 15 से 19 में नहीं, इसमें भी फ्रीडम आ गया। 14 से 18 हो सकता है। आर्टिकल 13 में तो कोई फंडामेंटल राइट है ही नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर चैट बॉक्स में बताएंगे क्या है।
आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी पे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पर 50% ऑफ और जीएस प्लस सब्सक्रिप्शन पर 30% ऑफ है। यदि आप प्रीलिम्स क्लियर करते हैं तो आपको दो साल तक का जो है फोर्टी फाइव डेज तक का क्यूईपी एक्सटेंशन मिलेगा दिल्ली में। इसी के साथ अगर आपका मेंस क्लियर होता है तो फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम, साथ में सिलेक्शन होने पर हंड्रेड परसेंट रिफंड। यदि आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो पाता किन्हीं कारणों से तो आपको दो साल तक का एक्सटेंशन अनअकैडमी की साइट से मिलेगा। Also one to one guidance, mentorship, personalise guidance, daily answer writing, test series, सब कुछ एक जगह पे मिलेगा using the referral code Mudit Gupta. ये Referral Code यूज करेंगे, राइट। तो हमने देखा Self Incrimination और उसमें आर्टिकल ट्वेंटी में क्रिमिनल केसेस को लेकर क्या दिया हुआ है। इसके अलावा हमने ये भी देखा कि किस प्रकार से आपका जो hair sample, fingerprint, thumb impression, photograph वगैरह Self Incrimination नहीं है। अगला मुद्दा है whip in assembly and parliament. Basically जब ये शिवसेना का पूरा मसला चल रहा था एकनाथ शिंदे और उद्धव ठाकरे का, तो सुप्रीम कोर्ट में केस गया विप को लेके। सुप्रीम कोर्ट ने विप को लेके कई सारी बातें करी। क्या बातें करी यहां पे समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले पार्टी विप होते कौन है? जो भी असेंबली, लेजिस्लेटिव काउंसिल, लोकसभा, राज्यसभा है, जितने भी हमारे सदन हैं, हाउसेज हैं, वहां पे जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो अपने पार्लियामेंट्री बिजनेस को ठीक तरीके से चलाने के लिए, अपने सदन के अंदर ठीक तरीके से सारा मैटर करने के लिए, ठीक तरीके से पूरी प्रक्रिया चलाने के लिए अपने एक लीडर को कह देते हैं कि ये व्यक्ति पार्टी विप है। मतलब कि उन्होंने ऐसा बोल दिया कि इस सदन के अंदर हमारी पार्टी का कैप्टन ये व्यक्ति है। जैसे क्रिकेट टीम, आईपीएल टीम के कैप्टन होते हैं ना, आप इसको ऐसा मानो कि सपोज कांग्रेस है, उन्होंने लोकसभा में अपना एक लीडर घोषित कर दिया कि ये मेरा विप है, राज्यसभा में अपना एक लीडर घोषित कर दिया कि ये मेरा विप है, बीजेपी ने लोकसभा में बोल दिया ये मेरा विप है, राज्यसभा में बोल दिया ये मेरा विप है, समाजवादी, बीएसपी, आम आदमी पार्टी, इन सब पार्टियों ने लोकसभा राज्यसभा में और जहां जहां ये विधानसभा और विधान परिषद में प्रेजेंट हैं, इन्होंने बोल दिया कि ये ये व्यक्ति मेरा कैप्टन है। मतलब कि हर पार्टी हर हाउस में जहां पे वो प्रेजेंट है अपने एक मेंबर को अपना कैप्टन बना देती है कि मेरी पार्टी के जितने भी स्टैंड्स हैं, अफेयर्स हैं, मेरी पार्टी की जो विचारधारा है वो ये व्यक्ति सदन के अंदर मेंटेन करेगा, उसे आगे बढ़ाएगा, उसे कहते हैं पार्टी विप। तो अगली बार आपके कान में यह शब्द पड़ रहा है पार्टी विप, इसका मतलब होता है एक पॉलिटिकल पार्टी का नेता जो कि उस पार्टी का कैप्टन है सदन के अंदर, चाहे लोकसभा, राज्यसभा या विधानसभा, विधान परिषद, चारों हाउसेज में हो सकता है। ठीक है, तो सवाल उठता है कि ये विप का काम क्या होता है। विप का मेजर काम होता है कि उस पार्टी के जितने भी प्लेयर्स, मतलब कि उस पार्टी के जितने भी एमपीज और एमएलएज उस सदन में मौजूद हैं, मतलब कि लोकसभा राज्यसभा में एमपीज, विधानसभा में एमएलएस और विधान परिषद में एमएलसीज, उस पार्टी के जितने भी नेता वहां पे प्रेजेंट हैं, उनको डायरेक्शंस इशू करना, उनको निर्देश जारी करना कि सुनो ये वाला बिल आने वाला है, इस बिल पे आप येस वोट करोगे, वो वाला प्रस्ताव आने वाला है, उस प्रस्ताव पे नो वोट करोगे। कल का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, सरकार को कटघरे में खड़ा करना है, सरकार के साथ बहसबाजी करनी है बहुत सारी, कल सबकी अटेंडेंस मैंडेटरी है।
आप सब पार्लियामेंट में आज वॉकआउट करोगे, सब बैनर लेके सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे, हम सब बाहर निकलेंगे, इसमें आपको हमारा समर्थन करना है। इसे कहते हैं डायरेक्शंस इशू करना, कि मतलब पार्टी के जो कप्तान है, पार्टी के जो विप हैं, वो सदन के अंदर पार्टी की रणनीति बनाते हैं और उस रणनीति के हिसाब से अपने पार्टी के मेंबर्स को डायरेक्शन इशू करते हैं, निर्देश जारी करते हैं कि सुनिए ये सारा का सारा काम हमारे को आज करना है। इसे कहते हैं पार्टी विप। और ये हर पार्टी का एक विप हर हाउस में होता है। ये जो पर्टिकुलर विप की प्रैक्टिस है ये हमने ब्रिटिश की पार्लियामेंट्री प्रैक्टिस से बोरो करी है। ये जो वर्ड विप है ना तो ये हमारे संविधान में मेंशन्ड है और ना ही लोकसभा और राज्यसभा के रूल्स और प्रोसीजर में लिखा हुआ। मतलब कि पार्टी विप जो है वो एक कन्वेंशनल पोस्ट है। आपको प्रीलिम्स में सीधा एक क्वेश्चन मिलेगा कि इसमें से कौन-कौन से ऑफिसेस कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिसेस हैं या कौन-कौन से ऑफिसेस जो है वो लोकसभा राज्यसभा के रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन्ड है। आपको पता होना चाहिए पार्टी विप की जो पोस्ट है ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में और ना ही लोकसभा राज्यसभा के रूल्स ऑफ प्रोसीजर में दी हुई। ये एक कन्वेंशनल पोस्ट है, बाय कन्वेंशन बनाई जाती है। ब्रिटेन से हमने कन्वेंशन बोरो करा है, ठीक है। अब सवाल उठता है कि सर ये जो हर पार्टी के कप्तान होते हैं जिनको हम विप बोलते हैं, इन्होंने जो निर्देश जारी करे, डायरेक्टिव इशू करे, क्या ये डायरेक्टिव मानना कंपलसरी है हमारे लिए? जवाब है हाँ। यदि आप पार्टी विप की डायरेक्शंस नहीं मान रहे, पार्टी के कप्तान की हाउस के अंदर बात नहीं मान रहे, तो वहां पे आपका अयोग्यता घोषित हो सकती है। मतलब कि आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है उस सदन से, मतलब कि एमपीज और एमएलएस को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है यदि उन्होंने पार्टी विप की बात नहीं मानी। यदि आप पार्टी विप के खिलाफ जाते हो, कोई नेता है जो पार्टी विप के खिलाफ जा रहे हैं, उनके ऊपर Anti Defection का टेंथ शेड्यूल लग जाएगा। और Anti Defection टेंथ शेड्यूल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है, वहां पे साफ लिखा हुआ है कि यदि आप पार्टी के निर्देशों के खिलाफ जाते हो, आप पार्टी के कप्तान के निर्देशों के खिलाफ जाते हो, तो उस केस में लोकसभा के स्पीकर, विधानसभा के स्पीकर, राज्यसभा के चेयरमैन और विधान परिषद के चेयरमैन आपको हाउस से बर्खास्त कर सकते हैं, आपको हाउस से डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। आपको तो ये पता ही है कि जब भी Anti Defection का मामला सामने आता है तो उसमें जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं हाउस के, उन्हीं के पास डिस्क्वालीफाई करने की पावर होती है। मतलब कि यदि कोई पार्टी के नेता अपने विप को लोकसभा में डिफाई कर रहे हैं, उसके खिलाफ जा रहे हैं, तो उस केस में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला उन्हें डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं। सिमिलरली राज्यसभा में जगदीप धनखड़ हैं, वो डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं टेंथ शेड्यूल Anti Defection के अंदर। सिमिलरली विधानसभा और विधान परिषद में जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होंगे उस हाउस के, वो Anti Defection के ग्राउंड पर एक मेंबर को डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं यदि उन्होंने पार्टी विप के खिलाफ जाने की कोशिश करी। लेकिन यहां पे दो तीन एक्सेप्शन हैं जहां पे आप पार्टी विप की बात के खिलाफ जा सकते हो। देखिए मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको पार्टी विप के साथ ही जाना है, वरना डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है हाउस के वो आपको निकाल देंगे। लेकिन कुछ ऐसे केसेस हैं जहां पे एक्सेप्शन है। यदि उस पार्टी के हाउस में जितने भी मेंबर्स प्रेजेंट हैं उसके वन थर्ड मेंबर्स अगर ये बोलते हैं कि हमारे को विप की बात नहीं माननी, हम विप के साथ नहीं खड़े, तो उस केस में आपके ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगेगा। कि सपोज करिए आपके, सपोज करिए लेट्स से एक पार्टी ले लेते हैं एक्स, इस पार्टी एक्स के लोकसभा में 33 मेंबर्स हैं, इस पार्टी एक्स के लोकसभा में 33 मेंबर्स हैं। वहां पे पार्टी के कप्तान विप ने यह बोला कि भाई सुनो, अभी जो बिल आने वाला ना पार्लियामेंट में, इसके ऊपर आपको येस वोट करना है। तो ऐसे में 33 का वन थर्ड जो हो गया, 33 का वन थर्ड जो हो गया, मतलब कि कम से कम 11 लोगों ने अगर ये बोला कि नहीं साहब हम इस पे येस वोट नहीं करने वाले, हम इसको नहीं मानेंगे। अगर 33 में से 11 से ज्यादा लोगों ने ये बोल दिया कि हम इस विप के खिलाफ हैं, हम इस ऑर्डर के खिलाफ हैं, तो उस केस में आपका कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता। तो ये जो टेंथ शेड्यूल के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन की बात हो रही है, नॉर्मल केसेस में लगेगा, लेकिन अगर आपके पास मेजॉरिटी है वन थर्ड मेंबर्स की, उस केस में आपका डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। या फिर राष्ट्रपति और वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में अगर आप अपनी मर्जी से वोट कर रहे हो तो भी आपके ऊपर कोई विप नहीं लगेगा, तो भी आपके ऊपर कोई Anti Defection नहीं लगेगा, डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। वैसे भी आपको पता है कि प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव जो होता है वो सीक्रेट बैलेट से होता है, तो इन एनी केस किसी को पता नहीं चल सकता कि किसने किसको वोट करा है। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो मैं एक पार्टी का विप हूं, मैंने बोला कि भाई सुनो, इस वाले चुनाव में ना आप जगदीप धनखड़ को वोट कर देना वाइस प्रेसिडेंट में, और प्रेसिडेंट में द्रौपदी मुर्मू को वोट कर देना। मेरी पार्टी वालों ने बोला कि ठीक है, हाँ हाँ हम कर देंगे, लेकिन एक्चुअल में पोलिंग बूथ पर जाके उन्होंने किसी और के लिए वोट कर दिया। मेरे को तो कभी पता नहीं चल सकता क्योंकि सीक्रेट बैलेट से वोटिंग हो रही है, मेरे को कभी वोट नहीं पता चलेगा उनका। तो इसलिए प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव में पार्टी विप की कोई अहमियत नहीं होती, वहां पे कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लगता, और वन थर्ड मेंबर्स अगर आपके साथ हैं तो उस केस में भी कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा, पार्टी विप का काम नहीं होगा। सवाल उठता है कि ये जो विप्स इशू किए जाते हैं कैप्टन द्वारा, ये जो पार्टी के विप होते हैं सदन के अंदर, ये जो अलग अलग प्रकार के विप इशू करते हैं क्या है? एक होते हैं one line whips. One line whips का मतलब होता है कि आप मेंबर से बोल रहे हो कि सर इस पर्टिकुलर मैटर पे आपको ऐसे वोट करना है कि ये बिल आ रहा है इस पे नो ही वोट करना है, या ये बिल आ रहा है इस पे येस ही वोट करना है। मतलब कि आप मेंबर्स को बोल रहे हो कि आपको किस प्रकार से एक पर्टिकुलर बिल के ऊपर वोट करना है। हाँ, ये बात है कि ये वन लाइन विप में ये अलाउड होता है कि यदि आप अपने विप के हिसाब से वोट नहीं करना चाहते तो आप वोटिंग से एब्सटेन कर सकते हो। कि मतलब आप जब संसद भवन में बैठते हो, विधानसभा विधान परिषद में बैठते हो, तो आपके पास वोट करने के तीन ऑप्शन होते हैं। एक होता है येस, एक होता है नो और एक होता है एब्सटेन फ्रॉम वोटिंग। एक होता है येस, एक होता है नो और एक होता है एब्सटेन फ्रॉम वोटिंग। अच्छा, इसका क्या मतलब है कि आप या तो एक बिल के प्रस्ताव के फेवर में हो, एक बिल के प्रस्ताव के खिलाफ हो, या अभी आप कंफ्यूज हो कि नहीं मैं अभी डिसाइड करके बताऊंगा बाद में, एब्सटेन। ऐसे में वन लाइन विप का काम यह होता है कि आपको बताना कि आपको क्या वोट करना है। यदि आप उस विप की बात नहीं मानना चाहते तो आपको थोड़ी सी फ्रीडम यहाँ पे दी जाती है कि आप एब्सटेन कर सकते हो। मतलब कि वन लाइन विप जो होता है that is not very strict, ये बहुत ज्यादा कड़ा, ये बहुत ज्यादा कड़ा नहीं होता, ये बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होता, it is not very strict. फिर आते हैं two line whip. Two line whip का मतलब होता है कि आप एक पार्टी मेंबर को फोर्स कर रहे हो कि आपको कल सदन के अंदर आना ही पड़ेगा, कल बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, सरकार के खिलाफ कोई आ, हमारे को बवालबाजी करनी है, कोई हड़ताल करनी है, कोई ऐसे प्रोटेस्ट करना है, कोई ऐसे वॉकआउट करना है, कोई ऐसे स्टेज स्टेज आउट करना है।
उस केस में आपको आना पड़ेगा, हमारे को अपनी मेजोरिटी दिखानी है वहां पे। तो टू लाइन विप का मतलब होता है कि आप एक मेंबर को बोल रहे हो कि कल आपको सदन में आना ही पड़ेगा, इररिस्पेक्टिव आपको आना ही पड़ेगा, नहीं आए तो फिर वही tenth schedule, disqualification, presiding officer disqualify, anti defection, link हो गया, right. Three line whip, three line whip जो होता है सबसे स्ट्रिक्ट विप होता है, सबसे क्याड़ा विप होता है, मतलब कि इसको तो मानना ही पड़ेगा। इसका मतलब होता है कि आपको कंपलसरली एक मैटर के ऊपर एक तरीके से वोट करना ही है। समझो वन लाइन विप के अंदर ये बोला गया था कि अगर आपको वोट करना है हमारे तरीके से, विप के तरीके से करो, वरना एब्सटेन कर जाओ। थ्री लाइन विप में जैसा विप ने बोला है वैसा ही वोट करना पड़ेगा, एब्सटेन करने का कोई ऑप्शन होता ही नहीं है। इसे कहते हैं थ्री लाइन विप। तो वन लाइन विप और थ्री लाइन विप जो इशू होते हैं वो होता तो वोटिंग के लिए ही है। वन लाइन थोड़ा कम स्ट्रिक्ट है कि यहाँ पे एब्सटेन करने का ऑप्शन है, थ्री लाइन में आपके पास एब्सटेन करने का कोई ऑप्शन नहीं होता, आपको विप की बात माननी ही पड़ेगी। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमने ये जो विप का कॉन्सेप्ट है ब्रिटेन के पार्लियामेंट से बोरो करा है, ऐसे में ब्रिटेन के पार्लियामेंट में और इंडिया के पार्लियामेंट के विप में क्या डिफरेंस है एक बार ही समझते हैं। डिफरेंट है थोड़ा सा, और आपको पता है आजकल UPSC जो कंपेयरिंग द कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर कई सारे सवाल पूछता है, तो ऐसे में एक बार ही मैं आपको बता देता हूं कि ब्रिटेन और इंडिया के विप में क्या डिफरेंस है। अगर मैं ब्रिटेन के विप की बात करता हूं तो वहां पे यदि आप अपने पार्टी के कैप्टन के खिलाफ जा रहे हो तो आपकी पार्टी की सदस्यता खत्म हो जाएगी, लेकिन हाउस की मेंबरशिप बनी रहेगी। बहुत ध्यान से सुनना कि वहां पे अगर लेबर पार्टी है, वहां पे अगर लेबर पार्टी है, लेबर पार्टी के एक नेता ने अपने विप की बात मानने से मना कर दिया, लेबर पार्टी के एक नेता ने अपने विप की बात टाल दी, उस केस में जो वो व्यक्ति हैं उनकी लेबर पार्टी की मेंबरशिप खत्म हो जाएगी, लेकिन फिर भी वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के सदस्य रहेंगे एज इंडिपेंडेंट मेंबर, वो इंडिपेंडेंट मेंबर बन के रहेंगे। लेकिन भारत में अगर किसी ने अपने विप को डिफाई कर दिया, विप के खिलाफ चला गया, तो उसकी पार्टी मेंबरशिप भी खत्म हो जाएगी और उसकी पार्लियामेंट की मेंबरशिप या विधानसभा विधान परिषद की मेंबरशिप भी खत्म हो जाएगी। मतलब हमारे यहां दोनों चीजें एक साथ जाती हैं, ब्रिटेन में सिर्फ पार्टी मेंबरशिप जाती है, सदन की मेंबरशिप नहीं जाती। ऐसे में एक मॉक क्वेश्चन करते हैं कि इंडियन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में collective stand of political party जो होता है that is more important than an individual stand of member of parliament. जो चीफ विप होते हैं वो tenth schedule of the Indian constitution में मेंशन है। ये मैंने आपको बताया कि ये ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है और ना ही रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन्ड है। कॉन्सेप्ट जो है विप का वो हमने यूएस से लिया, अभी मैंने आपको बताया हमने कहां से लिया। Rules of procedure of Lok Sabha and Rajya Sabha also mention the chief whip of political party. ये शायद गलत है मेरे हिसाब से, लेकिन फिर भी इस मॉक क्वेश्चन का आंसर मेरे को एक बार चैट में बताना क्या होगा। आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी पे 50% सब्सक्रिप्शन चालू है, यदि आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको 50% ऑफ मिलेगा, one to one guidance, mentorship, daily test series, answer writing, pre और मेंस के पूरे current affairs, pre mains interview की गाइडेंस। यदि आप प्रीलिम्स क्लियर करते हैं तो आपको 45 डेज का फुल्ली पेड क्यूईपी प्रोग्राम मिलेगा दिल्ली में, पूरा रहना खाना, आपका पूरा का पूरा खर्चा जो है अनअकैडमी में रहेगा 45 डेज तक। साथ में मेंस के बाद फ्री इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम। अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता तो आपको रिफंड मिलेगा, अगर सिलेक्शन नहीं होता तो आपको 2 साल तक का एक्सटेंशन मिलेगा, और सिलेक्शन होता है तो आपको 100% का रिफंड मिलेगा। अगला मुद्दा है Police and judicial custody बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, इसके ऊपर 2021 में सवाल भी बना था, क्या है देखते हैं। Section 57 of code of criminal procedure, CrPC का सेक्शन 57। अच्छा सुनिए, ये पूरा का पूरा लेक्चर है ना, इसके नोट्स में Telegram चैनल पर डाल देता हूँ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में। प्रिंटर फ्रेंडली तरीके से डालता हूँ कि मतलब आप उसका प्रिंट लो, आपका कॉस्ट ज़्यादा नहीं आएगा। सारे के सारे पीवाईक्यूज, जजमेंट जितना भी ये पढ़ा रहा हूँ ए टू जेड सब कुछ वर्ड बाय वर्ड आपको मेरे हैंडआउट में मिल जाएगा, तो वो हैंडआउट आप जरूर डाउनलोड कर लेना। डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया, उसे ज्वाइन कर लेना। Coming back to police and judicial custody, आपने मूवीज में देखा होगा, आसपास देखा होगा कि पुलिस आती है, किसी को अरेस्ट कर लेती है और फिर थाने में डाल देती है। हमारे सीआरपीसी का जो सेक्शन 57 है, ये सेक्शन नंबर इंपॉर्टेंट है। UPSC आजकल सीआरपीसी आईपीसी के सेक्शंस के ऊपर काफी ज्यादा फोकस कर रहा है, तो आपको ये सेक्शन 57 पता होना चाहिए। ये जो सेक्शन 57 है सीआरपीसी का, ये बोलता है कि यदि किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है तो उसके 24 घंटे के अंदर अंदर आपको उस व्यक्ति को मैजिस्ट्रेट के आगे, अदालत के आगे पेश करना ही करना है। यह बात हम सबको पता है और यह बात हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 22 में भी लिखी हुई है कि यदि किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया जाता है तो 24 घंटे के अंदर अंदर उसे मैजिस्ट्रेट के आगे पेश करना होगा। सेक्शन 57। यहां पे आप थोड़ा सा बेसिक समझो कि पुलिस ये अरेस्ट क्यों करती है। पुलिस ये अरेस्ट इसलिए करती है कि एक तो वो व्यक्ति आगे और कोई क्राइम ना कर पाए, मतलब कि अगर हमारे को दिख रहा है कि इसने कोई क्राइम करा है तो इसको पहले तो अरेस्ट कर लो जिससे और कोई क्राइम ना कर पाए। और दूसरा लॉजिक होता है कि ये जो पुलिस ने उसे अरेस्ट करा, उस बीच उससे इंफॉर्मेशन निकलवाना, कोशिश करना कि क्राइम कैसे हुआ, कौन कौन इन्वॉल्व है, सबूत कहां पे है, ये सारी चीजें। इन दो पर्पसेस से पुलिस जो है किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट करती है। जब आप 24 घंटे के अंदर अंदर उस व्यक्ति को मैजिस्ट्रेट के आगे पेश करते हो, तब लगना शुरू होता है सेक्शन 167 ऑफ सीआरपीसी। तो देखिए, जब पहली बार पुलिस ने अरेस्ट करा तब लग रहा है सेक्शन 57 की 24 घंटे के अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट के आगे पेश करो। अब पुलिस ने कोर्ट में जाके बोला कि माय लॉर्ड, मेरे को ऐसा लगता है कि 24 घंटे के अंदर इस व्यक्ति का इंटेरोगेशन पूरा नहीं हो सकता, इस केस की इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकती, मेरे को थोड़ा और समय चाहिए, मैं चाहता हूं कि इस व्यक्ति को खुला ना छोड़ा जाए, मैं कन्विंस्ड हूं कि क्राइम में इस व्यक्ति का कोई ना कोई हाथ है, मतलब कि हमारे पास कोई ग्राउंड है ये मानने के लिए, हमारे पास कोई ग्राउंड है बिलीव करने के लिए कि इस व्यक्ति का कोई ना कोई हाथ है इस क्राइम में, और हम चाहते हैं कि इस व्यक्ति को अभी रिहा ना किया जाए, इसको कस्टडी में ही रखा जाए, इस व्यक्ति को कस्टडी में ही रखा जाए, इसलिए हम चाहते हैं कि इसको आजाद ना किया जाए। और ये एप्लीकेशन कोर्ट में कौन डालता है? सब इंस्पेक्टर या फिर उससे ऊपर रैंक के पुलिस अधिकारी। सब इंस्पेक्टर से नीचे रैंक के पुलिस अधिकारी ये डिमांड कोर्ट से नहीं कर सकते एज पर सेक्शन 167। तो देखिए 24 घंटे रखने का रूल कहां दिया हुआ है? सेक्शन 57 में। और सेक्शन 167 में क्या दिया हुआ है सीआरपीसी के, कि आपकी इन्वेस्टिगेशन 24 घंटे के अंदर पूरी नहीं हुई है, आप चाहते हो कि इस व्यक्ति को और अभी थोड़े दिनों के लिए हिरासत में रखा जाए।
ऐसे में अगर कोर्ट कन्विंस्ड है कि हाँ इस व्यक्ति का इस क्राइम में कोई ना कोई हाथ है, इस व्यक्ति का इस क्राइम में कोई ना कोई जो है सबूत है या कोई ये बहुत इंपॉर्टेंट कोई इंफॉर्मेशन जानता है, अगर ये बाहर निकला तो ये टेम्पर कर सकता है, सबूत बिगाड़ सकता है, सबूत गायब कर सकता है, अगर कोर्ट इन सब बातों से कन्विंस्ड है तो वह इस व्यक्ति को जुडिशियल कस्टडी या पुलिस कस्टडी में डाल सकता है। मतलब कि वो कोर्ट जो है, अदालत जो है, इस व्यक्ति को कस्टडी में भेज सकता है। ध्यान से सुनेंगे, अभी मैंने ना पुलिस कस्टडी बोला ना जुडिशियल कस्टडी बोला, मैंने बस ये बोला कि दोनों में से किसी एक कस्टडी में भेजा जा सकता है। मतलब कि डॉट्स कनेक्ट अगर करें तो जब पुलिस अरेस्ट करती है 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के आगे गए और सब इंस्पेक्टर या उससे ऊपर लेवल के जो अधिकारी हैं वो कोर्ट में अपनी बात रखेंगे आगे। अगर कोर्ट कन्विंस्ड है कि इसके पास कोई इंपॉर्टेंट सबूत है या ये सबूत को बिगाड़ सकता है, ऐसा कुछ है, तो फिर कोर्ट जो है उसकी कस्टडी ऑर्डर कर सकता है। कैसी कस्टडी, पुलिस या जुडिशियल, अभी डिस्कस करते हैं, लेकिन कस्टडी ऑर्डर की जा सकती है। एक चीज होती है जुडिशियल कस्टडी। जुडिशियल कस्टडी का मतलब होता है कि अदालत ये बोल रही है कि अब ये व्यक्ति हमारे पास रहेगा, ये व्यक्ति पुलिस के पास नहीं रहेगा। समझिए, जुडिशियल कस्टडी का मतलब होता है कि एक व्यक्ति अदालत की हिरासत में है, एक व्यक्ति अदालत के पास है, एक व्यक्ति ऐसी जेल में है जो अदालत के अंदर आती है। इसे कहते हैं जुडिशियल कस्टडी। जब भी मैजिस्ट्रेट ये बोलते हैं कि ये व्यक्ति जुडिशियल कस्टडी में है तो उसे आप सेंट्रल या फिर स्टेट जेल में रखते हो और पुलिस थाने में नहीं रखते। पुलिस थाने में नहीं रखा जाएगा। जो वो बड़ी बड़ी पिक्चरों में आप जेल देखते हो ना, खूब बड़ी बड़ी जेल जिसमें कैदी ही कैदी हैं, उसे कहते हैं सेंट्रल या स्टेट की जेल। बहुत बड़ी बड़ी जेल है, उसे कहते हैं सेंट्रल या स्टेट जेल, उसमें रखा जाएगा। और यदि कोई इन्वेस्टिगेटिंग अधिकारी, पुलिस, सीबीआई, एनआईए एटसेट्रा उस व्यक्ति से मिलना चाहते हैं, उस अपराधी से मिलना चाहते हैं, तो उन्हें कोर्ट की परमिशन लेनी होगी। कोर्ट की परमिशन के बाद ही उस व्यक्ति का इंटेरोगेशन पॉसिबल है। मतलब कि आप इसको ऐसे समझो कि यदि कोई व्यक्ति मैजिस्ट्रेट के ऑर्डर के बाद अगर जुडिशियल कस्टडी में है तो फिर वो कोर्ट की प्रॉपर्टी हो गया, वो कोर्ट के पास रहेगा। और यदि कोई भी अधिकारी अफसर उसे इंटेरोगेशन करना चाहता है तो उनको पहले जुडिशरी से पूछना होगा, जज से पूछना होगा कि सर क्या मैं आपके हिरासत में जो व्यक्ति है उससे एक बारी बातचीत कर लूं। इसे कहते हैं जुडिशियल कस्टडी। फिर एक मैटर आता है पुलिस कस्टडी। पुलिस कस्टडी का मतलब होता है कि ये जो व्यक्ति है, कोर्ट ने बोला कि नहीं ये हमारे पास नहीं रहेगा, ये पुलिस के पास रहेगा। जब भी कोई व्यक्ति पुलिस कस्टडी में होता है तो वो पुलिस स्टेशन में रहता है। आपने देखा होगा कि वो सिंघम टाइप पिक्चरों में वो या फिर गंगा जल टाइप पिक्चरों में पुलिस स्टेशन के अंदर कैदियों को भरा हुआ होता है, उसे कहते हैं पुलिस कस्टडी। पुलिस कस्टडी का मतलब होता है कि अभी व्यक्ति जो है कोर्ट की हिरासत में नहीं है, कोर्ट के कस्टडी में नहीं है, कोर्ट की जेल में नहीं है। पुलिस कस्टडी का मतलब है कि वो पुलिस की जेल में है, पुलिस थाना जो स्टेशन वगैरह बने होते हैं उसके लॉकअप में है, उसकी जेल में है।
और पुलिस जो है, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज जो हैं, वो जितना चाहे उतना इंटेरोगेशन कर सकते हैं, उन्हें कोई नहीं रोक सकता और उन्हें कोर्ट के परमिशन की यहां पे जरूरत नहीं है। यदि कोई व्यक्ति पुलिस कस्टडी में है तो उस व्यक्ति से इंटेरोगेशन करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पुलिस को किसी भी कोर्ट की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी और डिटेल में जा रहा हूं इसके मैं, लेकिन अभी ऊपर ऊपर से बात हमने ये समझी कि जुडिशियल कस्टडी में कोर्ट की कस्टडी में हो और यदि पुलिस इन्वेस्टिगेशन करना चाहती है, इंटेरोगेशन करना चाहती है तो कोर्ट की परमिशन लेनी होगी, उस व्यक्ति से मिलना चाहती है तो कोर्ट की परमिशन लेनी होगी। लेकिन यदि एक व्यक्ति पुलिस स्टेशन के अंदर पुलिस कस्टडी में है तो वहां पे पुलिस और अथॉरिटी जितनी चाहे उतनी इंटेरोगेशन कर सकते हैं, पूछताछ कर सकते हैं, उन्हें कोर्ट के ऑर्डर की, कोर्ट की परमिशन की कोई जरूरत नहीं है। अब हमने देखा कि जैसे ही कोई व्यक्ति को पुलिस अरेस्ट करती है वो जाता है कोर्ट के पास। कोर्ट के पास अगर प्रॉपर ग्राउंड है, कोर्ट के पास ये कारण है बिलीव करने के लिए कि हाँ ये बाहर जाके केस को बिगाड़ सकता है, क्राइम कर सकता है, इसके पास कोई सबूत बिगाड़ने की पावर है, ये कोई सबूत गायब कर सकता है, ऐसे में जुडिशरी जो है उसे कस्टडी में भेज सकती है। लेकिन जुडिशरी जो है वो पुलिस कस्टडी सिर्फ पंद्रह दिनों के लिए दे सकती है। मतलब कि जिस दिन बंदा अरेस्ट हुआ और कोर्ट के आगे पेशी हुई उसके बाद सिर्फ पंद्रह दिन की मैक्सिमम पुलिस कस्टडी दी जा सकती है। पुलिस कस्टडी पंद्रह दिनों से ज्यादा की नहीं हो सकती। मतलब कि जैसे ही किसी को अरेस्ट करती है पुलिस, चौबीस घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के आगे तो पेश करना ही करना है, उसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। चौबीस घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के आगे तो लाना ही है। फिर मजिस्ट्रेट ये बोल सकते हैं कि ठीक है, अभी आपको अगर और इंटरोगेशन करना है इसका पंद्रह दिन तक आप मैक्सिमम इसे अपने पास रख सकते हो। अगर कोर्ट ने पुलिस कस्टडी नहीं दी तो वो जुडिशियल कस्टडी दे सकते हैं कि नहीं, ये पुलिस के पास नहीं रहेगा, ये हमारे पास रहेगा। उस केस में दो टाइम ड्यूरेशन पॉसिबल है, एक हो गई सिक्सटी डेज की, एक हो गई नाइंटी डेज की। कि जुडिशरी एक व्यक्ति को अपनी जुडिशियल कस्टडी में रख रहा है, मतलब कि अदालत की जेल में रख रहा है, मतलब कि जज उसे अपने अंडर रख रहे हैं। नाइंटी डेज की जुडिशियल कस्टडी तब होती है जब उस व्यक्ति के ऊपर कोई ऐसा आरोप लगाओ जिसकी सजा या तो फांसी है, लाइफ इंप्रिजनमेंट है, उम्र कैद, या फिर दस साल तक की कैद है। अगर कोई बहुत बड़ा क्राइम करे जिसमें ये सारी पनिशमेंट्स हैं तो उस केस में नाइंटी डेज तक की जुडिशियल कस्टडी अलाउड है। यदि कोई उसने छोटा मोटा क्राइम करा जिसकी सजा दस साल से कम है, उस केस में उसे साठ दिन तक की जुडिशियल कस्टडी में रखा जा सकता है। तो अगर हम डॉट्स कनेक्ट करते हैं तो हमारे पास क्या निकलता है कि जैसे कोई बंदा अरेस्ट हुआ, चौबीस घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के पास लेके जाओ, मजिस्ट्रेट डिसाइड करेंगे कि इसे कस्टडी में रखना भी है नहीं रखना। अगर हमारे पास एक ग्राउंड है मानने के लिए कि इसको कस्टडी में रखना है तो फिर यह डिसाइड होगा कि पंद्रह दिन तक पुलिस कस्टडी में रखना है या फिर सिक्सटी या नाइंटी डेज तक जुडिशियल कस्टडी में रखना है। पुलिस कस्टडी में पुलिस जितनी चाहे उतनी इंटेरोगेशन कर सकती है, कोई जज साहब के परमिशन की जरूरत नहीं है। लेकिन जुडिशियल कस्टडी में एक व्यक्ति अगर है तो उसे पुलिस थाने में नहीं रखा जाएगा, सेंट्रल या फिर स्टेट जेल में रखा जाएगा, और यदि पुलिस ऑफिसर उससे इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं तो कोर्ट की परमिशन की जरूरत होगी। प्रीलिम्स दो हज़ार इक्कीस का यहाँ पे सवाल निकलता है। ये सारा का सारा आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ में सब कुछ मेंशन है, Telegram पर डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना।
Judicial custody means an accused is in the custody of the concerned magistrate, मतलब कि जज की कस्टडी में है, and such a accused is locked up in a police station not in jail. ओ सर ये तो देखते ही समझ आ गया, स्टेटमेंट थोड़ी गलत सी लग रही है। देखते हैं बाकी चैट में बताना मेरे को इसका आंसर क्या है। During the judicial custody police officer in charge of the case is not allowed to interrogate a suspect without approval of the court. बिना कोर्ट की परमिशन के इंटेरोगेशन नहीं हो सकता जुडिशियल कस्टडी में। सर ये ऐसा कुछ सुना सुना सा तो लग रहा है अभी पांच सात मिनट पहले ही। बताओ इसका आंसर क्या होगा चैट बॉक्स में, हिंट तो मैंने दे ही दिया है। अनअकैडमी में सब्सक्राइब करेंगे using the referral code Mudit Gupta, 50% discount on Iconic and 30% off चालू है प्लस सब्सक्रिप्शन पे। दो साल या उससे ऊपर के सब्सक्रिप्शन पे 45 डेज का क्यूईपी प्रोग्राम दिल्ली में, सिलेक्शन होने पे 100% रिफंड, और अगर नहीं होता तो दो साल तक का एक्सटेंशन। साथ के साथ हमारे नए बैचेस शुरू हो रहे हैं 27 अप्रैल से, इंग्लिश, हिंदी और बाइलिंगुअल में। साथ के साथ अनअकैडमी का all India prelims mock test होने वाला है कब? 29 अप्रैल 2023 को। इसके लिए जरूर एनरोल करेंगे। बाकी ऑफलाइन बैचेस तो हैं ही, इंग्लिश, हिंदी, बाइलिंगुअल में एनरोल करेंगे using the referral code Mudit Gupta. Let's crack it.